हर हर महादेव दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सरोज एस्ट्रो में आज हम जानने वाले हैं कि सपने में साप को पानी में देखना कैसा होता है या सपने में साप को पानी पिलाना कैसा होता है दोस्तों साप एक ऐसा जीव है जो लंबे समय तक पानी मे भी रह सकता है अगर आपको सपने में साप और पानी एक साथ दिखाई देता है या साप पानी पर चलता हुआ दिखाई देता है तो ये सपना विभिन संकेत देता है चलिए विभिन अर्थों को विस्तार से जानते हैं अगर सपने में आप किसी साप को पानी के अंदर तेरते देखते हैं, तो ये सपना आपके जीवन में जगाने वाली भावना का संकेत देता है, ये भावना सकारात्मक या नकारात्मक हो सकती है, ये सब इस बात पर निर्भर करेगा कि सपने में साप की कौन सी स्थिती है, अगर सपने में एक साप पानी के अंदर एकदम शांती से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाब को दर्शाता है। अब बात करते हैं सपने में साप को तालाब से पानी पीते देखना कैसा होता है। सपने में आप एक जंगल में जाते हैं और वहाँ जाने के बाद देखते हैं कि एक लंबा सा साप एक तालाब में पानी पी रहा है तो ये सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले दिनों में आपको प्राकरतिक तत्वों के साथ लड़ना पड़ सकता है। इसके साथ ही ये सपना इस बात का भी संकेत देता है कि जल्द ही आपके शरीर में ऐसे विकार उत्पन होने वाले है, जिनका इलाज अभी तक होजा नहीं गया है अब बात करते हैं, सपने में साप को पानी पर चलते देखना कैसा होता है आम तोर पर ये सपना बहुत से लोगों के द्वारा देखा जाता है सपने में अगर आप किसी साप को पानी के उपर उपर चलते हुए देखते हैं, आप देखते हैं कि साप पानी के अंदर जरासा भी नहीं दूबता है तो मित्राव ये सपना आपकी भावनाओं का प्रतीक हो सकता है जो आपकी चिंता या ज्यान के बिना अपने जीवन को बहुत ही ज्यादा प्रभावित कर रहे है साप पानी के उपर चल रहा है और आप साप के पीछे-पीछे पानी पर दोड़ रहे है तो ये सकारात्मकर्थ को दर्शाता है, ये सपना बताता है, कि आगामी दिनों में आपके अंदर खत्रों के दर का इलाज होने वाला है अब बात करते हैं, सपने में साप को पानी पीते देखना कैसा होता है आप सपने में एक साप को नल से पानी पीते हुए देखते हैं तो ये सपना आपके लिए शुब संकेत देता है स्वपन शास्त्र के अनुसार आने वाले दिनों में आपकी वो मनो कामना पूर्म होने वाली है जिसके लिए आप प्रयास कर रहे थे इसके साथ ही ये सपना वासना की पूर्ती का संकेद देता है कि लंबे समय तक आप अपनी काम वासना को दबाए हुए थे जल्द ही वो काम वासना पूर्ण होने वाली है दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? हमें कमेंट करके बताएं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जय भोले बाबा की